हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और स्वागत है आपका social media entrepreneurship के अगले पार्ट के अंदर। पिछले पार्ट में हम बात कर चुके हैं अपना केपीआई किस तरीके से हमको सिलेक्ट करना है, निश कैसे सिलेक्ट करनी है, अपनी पर्सनल ब्रांडिंग किस तरीके से करनी है, हमको कौन सा social media प्लेटफॉर्म चुनना चाहिए किस टाइप के कंटेंट के लिए। आज हम बात करेंगे सबसे बड़ी प्रॉब्लम के बारे में कि हम कंटेंट किस टॉपिक के ऊपर बनाएं। टॉपिक रिसर्च को मैं पांच पार्ट के अंदर बांटता हूं। सबसे पहला आता है टॉपिकल कंटेंट, जिसको हम Trending Content भी कहते हैं। Trending Content का मतलब होता है मैं जिस भी निश के अंदर कंटेंट बना रहा हूं आजकल उसमें क्या चल रहा है। जैसे मैं अगर digital marketing पढ़ा रहा हूं तो मुझे पता है एप्पल अपना नया सर्च इंजन लाने वाला है, तो ये एक Trending टॉपिक हो सकता है digital marketing निश के अंदर। या फिर फेसबुक ने अपने किसी चीज के अंदर कोई चीज चेंज लेके आया है, ये Trending टॉपिक है। अगर आप कोई टेक रिव्यू टाइप की चीजें करते हो तो अगर कोई नया फोन लॉन्च हुआ है या कुछ भी हुआ है वो आपके लिए Trending टॉपिक है। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको न्यूज पढ़ते रहना होगा, आपको अपडेट रहना पड़ेगा। जितना आप अपडेट रह सकते हो उतना अपडेट रहो, और अगर आप अपडेट रहोगे तो आपको अपने आप ही Trending टॉपिक्स मिलते रहेंगे। दूसरा तरीका क्या है, आपको गूगल ट्रेंड सर्च मारना है गूगल के ऊपर। गूगल ट्रेंड एक फ्री टूल है गूगल वालों का, आपको अपना गूगल साइन इन करना है इसके अंदर, और यहाँ पे आप अपना कीवर्ड सर्च मार सकते हो। अगर आप अपना कीवर्ड सर्च मारोगे तो आपको पता लगेगा कि अभी वो कितना ज़्यादा ट्रेंडिंग में है और किस किस जगह के ऊपर वो ज़्यादा ट्रेंड के अंदर आता है। आपको मंथली चार्ट भी मिलेगा कि कौन से कौन से मंथ में कितना कितना बढ़ता है, और साथ में आपको रिलेटेड टॉपिक्स भी मिलेंगे। तो वहां से आपको पता लग जाएगा कि अभी के टाइम पे क्या-क्या ट्रेंडिंग चल रहा है मेरी निश के स्पेसिफिक। दूसरा तरीका है Keyword Research करना, जहां पे हमको कीवर्ड्स गैप ढूंढने हैं। अब Keyword Research होता क्या है, जैसे कि अगर आप यूट्यूब पर सर्च मारते हो बेस्ट digital marketing इंस्टीट्यूट, तो ये आपने कीवर्ड सर्च मारा है, यूट्यूब आपको बहुत सारे रिजल्ट्स दिखाए इस चीज के ऊपर। तो हमको एनालाइज करना है कि लोग सर्च क्या मारते हैं। जो लोग सर्च मारते हैं अगर उसके रिलेटेड कंटेंट बनाएंगे तो हम सर्च के अंदर आ सकते हैं। ऑप्टिमाइजेशन को हम आगे पढ़ेंगे ऑप्टिमाइजेशन कैसे करते हैं, पर हम उसको ऑप्टिमाइज करके रैंक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमको वैसी ऑडियंस मिलेगी जिनको जेन्युइनली उस टॉपिक की जरूरत है, वो उस चीज के बारे में जानना चाहते हैं। तो अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, कीवर्ड गैप। कीवर्ड गैप का मतलब होता है, कई बार आप ऐसा देखोगे बहुत सारे ऐसे कीवर्ड होते हैं जिसको लोग सर्च मारते हैं पर उसके ऊपर कोई अच्छा कंटेंट नहीं बना होता। अगर कंटेंट नहीं बना होता तो मैं उसको कहूंगा कीवर्ड गैप, और वहां पे अगर आप अपना कंटेंट बनाओगे तो आप आराम से रैंक कर पाओगे। इसको हम Keyword Research कहते हैं, और Keyword Research के अंदर हम कंटेंट गैप के आइडियाज ही ढूंढते हैं। तो सबसे पहला मैं आपको आसान तरीका बताता हूं किस तरीके से आपको Keyword Research करनी है। जैसे कि मान के चलते हैं आप यूट्यूब एसईओ के ऊपर आप वीडियो बनाना चाहते हो, आप इनकॉग्निटो के अंदर यूट्यूब खोलो, वहां पे आप लिखो यूट्यूब एसईओ, स्पेस दो, आपको बहुत सारे सजेशन देगा यूट्यूब। जो आपको सजेशन दे रहा है वो आपके लिए कीवर्ड माइन है, मतलब लोग उसको सर्च मारते हैं। तो सबसे पहले तो हमको देखना है कि सर्च क्या-क्या मारते हैं लोग, उस टॉपिक के रिगार्डिंग हम उनकी लिस्ट बना सकते हैं। सेकंड स्टेप, हम किसी भी कीवर्ड एक्सप्लोरर वाले टूल के अंदर जाएंगे, वहां पे उस कीवर्ड को सर्च मार के देखेंगे और सर्च मारने के बाद देखेंगे कि भाई उसका कीवर्ड गैप कितना है। बहुत सारे टूल आपको बता देते हैं कि उसके ऊपर कितना कंपटीशन है, कितना नहीं है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर एक फ्री टूल दे रहा हूं, TubeBuddy, बहुत सारे लोग उसको यूज भी करते हैं। आप अगर उस कीवर्ड को सर्च मारोगे यूट्यूब के अंदर फ्री के तरीके से, पेड लेने की जरूरत नहीं है, आप सीधा सर्च मारो यूट्यूब एसईओ, जो भी आपका आगे कीवर्ड होगा, आपको राइट हैंड साइड पे वो दिखा देगा यहाँ पे कितनी डिफिकल्टी है, क्या आपके लिए कंटेंट बनाना सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा। साथ में वो आपको रिलेटेड कीवर्ड्स भी बताएगा जिनके ऊपर आप कंटेंट बना सकते हो। यहाँ पे आपको बहुत सारा एनालिटिकल टूल देता है TubeBuddy। आगे जाके हम इसके बारे में बात करेंगे कि TubeBuddy क्या है, क्या-क्या फायदे होते हैं, क्या-क्या नहीं होते, पर मैं आपको बता रहा हूं कि इस तरीके से आप Keyword Research कर सकते हो। और भी बहुत सारे टूल्स हैं मार्केट के अंदर, आप उनको भी ले सकते हो, पर मेरे हिसाब से एज अ बिगिनर आपके लिए ये टूल बेस्ट रहेगा। आगे मैं आपको एडवांस के अंदर एचरेफ के अंदर भी सर्च मारना सिखाऊंगा कि एचरेफ के अंदर हम किस तरीके से सर्च मारते हैं, वहां पे हम किस तरीके से कीवर्ड निकाल सकते हैं, हर एक कंट्री स्पेसिफिक। पर आपके लिए फ्री के लिए सबसे आसान तरीका है जो मैंने आपको बताया है। तीसरा तरीका क्या है? तीसरा तरीका है आंसर द पब्लिक। आप सर्च मारो आंसर द पब्लिक, एक साइट है, वहां पे जाके आप अपना कीवर्ड सर्च मारो और आपको पता लगेगा उस कीवर्ड के रिलेटेड लोग क्या-क्या क्वेश्चंस पूछते हैं इंटरनेट के ऊपर। अभी देखिए, अभी हम यूट्यूब के लिए रैंक कर रहे थे, पर आपने बहुत बार देखा होगा जब आप कुछ सर्च मारते हो इंटरनेट के ऊपर तो आपको टॉप के ऊपर गूगल रिजल्ट्स के अंदर यूट्यूब के रिजल्ट्स दिखाई देते हैं। तो अगर आपने उस क्वेश्चन का अच्छे तरीके से आंसर किया होगा तो आपकी वीडियो वहां पे दिखाई देगी और आपको गूगल सर्च से भी ट्रैफिक मिलने लग जाएगा। और आजकल यूजर बिहेवियर भी ऐसा हो रहा है, अगर किसी को कोई क्वेश्चन पूछना होता है तो लोग यूट्यूब पर डायरेक्टली सर्च मारते हैं, तो आपको वहां से पता लग रहा है कि उसकी रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अगर आप वैसा कंटेंट बना दोगे तो आप यूट्यूब पे भी सर्चेबल हो जाओगे। और अगर आप इस तरीके से करोगे तो आप बहुत ही ज्यादा माइक्रो निश के अंदर घुस सकते हो, अपनी निश के टॉपिक के अंदर इतना ज्यादा डिटेल के अंदर घुस सकते हो, आपको पता लग जाएगा लोग क्या-क्या सर्च मारते हैं, सारे क्वेश्चंस के आंसर दे दो, चाहो तो माइक्रो वीडियो के अंदर दो। आजकल यूट्यूब पे शॉर्ट्स आ गया है, यहाँ पे इंस्टाग्राम के ऊपर भी अभी सर्च का फिल्टर आने वाला है। इंस्टाग्राम इंडिया के अंदर अभी लेके नहीं आया, यूएस के अंदर वो टेस्ट कर रहा है, तो आने वाले टाइम के अंदर इंस्टाग्राम पे भी सर्चेस आ जाएगी। अभी के टाइम पे आईजीटीवी के अंदर नीचे खाली सजेस्टेड आता है और इतना ज्यादा एक्सप्लोर वाला फीचर नहीं है इंस्टाग्राम के ऊपर। अगर मैं लिंक्डइन की बात करके चलूं तो लिंक्डइन के अंदर हैशटैग होता है, तो अगर आप हैशटैग की रिसर्च करना चाहते हो तो हैशटैग रिसर्च गूगल पे सर्च मारो, आपको बहुत सारे हैशटैग रिसर्च के टूल मिल जाएंगे। अगेन आपको यहाँ पे गैप ढूंढना है जहां पे वॉल्यूम ज्यादा है और कंपटीशन कम है, आपको वो हैशटैग यूज करना है। आप कई बार देखोगे कि आपकी जो वीडियो कंटेंट होगा वो लिंक्डइन के ऊपर ट्रेंडिंग पे आ जाएगा। मेरे साथ कई बार हुआ है, मैंने लिंक्डइन के ऊपर कंटेंट डाला है और वो वहां पे लिखा हुआ आता है कि आप इस हैशटैग के ऊपर ट्रेंड कर रहे हो, और मैं ईमानदारी से बताऊं मैंने उसके लिए कुछ मेहनत नहीं करी होती है, मैंने सिर्फ कंटेंट डाला होता है और एक नॉर्मल हैशटैग लगाया होता है। मैंने कई बार तो हैशटैग रिसर्च भी नहीं करी होती, 95% तो मैंने रिसर्च ही नहीं करी होती। तीसरा तरीका है Likable Content क्रिएट करना। आप जिस भी टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाना चाहते हो आप उसको यूट्यूब पर सर्च मारो, आपको दिखाई देगा कि मोस्ट पॉपुलर वीडियोस कैसी है, आप उस टाइप की वीडियोस बना सकते हो। ऑल्दो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा उसी टाइप की वीडियो बनाने का, आप कोशिश करो अगर उसने 5 स्टेप बताया आप 10 स्टेप बताओ, आप उससे बेटर अंडरस्टैंडिंग दो, क्योंकि तभी यूट्यूब की एल्गोरिदम आपके कंटेंट को ऊपर करेगी। अगर आप वही घिसी पिटी स्टोरी डालोगे तो वो बंदा पहले से ही कर चुका है, आपको मौका क्यों मिलेगा? हमेशा याद रखना। देखिए एक चीज है, हमको अपनी पर्सनल ब्रांडिंग के अंदर कुछ ना कुछ अलग यूनिक सोचना है। मैंने आपको पर्सनल ब्रांडिंग के टाइम पे बताया था, अगर आपने अपने आप को यूनिक पोर्ट्रे कर लिया, अपना यूनिक सोच लिया ना, तो आप आराम से कर पाओगे। आप टेक की कम्युनिटी की बात करके चलो, इतने सारे टेक यूट्यूबर हैं, सबके सब अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, पर बहुत सारे लोग बहुत सारे अलग-अलग बंदों की वीडियोस देखते हैं, सेम वीडियो अलग-अलग बंदों की देखते हैं। क्यों? क्योंकि हर एक बंदे को हर एक बंदे का स्टाइल पसंद आता है, किसी का कुछ पसंद आता है, लगता है यार ये वाला बंदा कैमरा का रिव्यू ज़्यादा अच्छा देगा, ये बंदा इस चीज़ की ज़्यादा अच्छा देगा। तो यहाँ पे मार्केट में उनकी पर्सनल ब्रांडिंग इस तरीके से हो चुकी है पहले से। तो आपको भी अपनी पर्सनल ब्रांडिंग उस तरीके से करनी है कि आप जो भी कंटेंट बना रहे हो उसके अंदर कुछ एक तड़का होना चाहिए, तभी आप Likable Content के ऊपर अच्छे तरीके से काम कर पाओगे। दूसरा तरीका क्या है, आपने जो भी निश सेलेक्ट करी है तो आपको पता होगा कि आपका कॉम्पिटिटर कौन है। अगर आपको ये नहीं पता कि आपका कॉम्पिटिटर कौन है तो आपने निश सेलेक्ट गलत करी है, या फिर आपने ढंग से रिसर्च नहीं करी है, या फिर हो सकता है कि आपने इतनी माइक्रो निश की है कि आज तक किसी ने उस चीज के बारे में सोचा ही नहीं था। इसके बहुत ही कम चांसेस है आपने जिस निश के ऊपर जिस टाइप के कंटेंट बनाने की कोशिश कर रहे हो और उसकी सर्च वॉल्यूम है और उसके ऊपर कोई कॉम्पिटिटर एग्जिस्ट नहीं करता, ऐसे बहुत ही कम रेयर चांसेस मिलते हैं। अगर आपको मिल रहे हैं तो ऑल द बेस्ट. तो आपको अपना कॉम्पिटिटर पता होना चाहिए, मैं मान के चल रहा हूं, एक्सेप्शन की बात अलग करके चलते हैं। अगर आपको अपना कॉम्पिटिटर पता है, जाओ उनकी मोस्ट पॉपुलर वीडियोस देखो, उस टाइप का कंटेंट बना सकते हो, क्योंकि वो मोस्ट पॉपुलर है, वो ज्यादा कंटेंट चला है, तो शायद आपका भी कंटेंट चल सकता है। अब थोड़ा सा दिमाग लगा देना कि वो रिलेटेबल भी होना चाहिए और वो थोड़ा अप टू डेट भी होना चाहिए। अगर मैं बात करके चलूं, एक बंदा था, उसकी सबसे टॉप वीडियो थी कि ऑर्कुट किस तरीके से यूज किया जाता है। आज के टाइम पे ऑर्कुट बंद हो चुका है, तो मैं वो वीडियो बना के कुछ उखाड़ नहीं लूंगा। तो थोड़ा सा कॉमन सेंस भी लगानी है हमको कि वो एवरग्रीन टॉपिक होना चाहिए कि हमेशा ही वो टॉपिक चले, तभी आप उसके ऊपर कंटेंट बना सकते हो। साथ के साथ अपने कॉम्पिटिटर के रीसेंट टॉपिक्स भी देख सकते हो, उसके रिलेटेड भी आप कंटेंट बना सकते हो। अब मैं आपको एक और टिप दूंगा जिसके बारे में आपको कोई भी नहीं बताएगा। सिंपल सी बात, आज के टाइम पे सारे के सारे जितने भी बड़े ब्लॉगर्स थे वो यूट्यूब के ऊपर शिफ्ट हो रहे हैं। तो आप क्या कर सकते हो, आप बड़े-बड़े ब्लॉगर्स की साइट के ऊपर जाओ और कोई भी एक टूल लो। मैं पेड टूल यूज करता हूं, मैं एचआरएफ यूज करता हूं, एसईएम रश भी यूज करता हूं। आप सर्च मार लेना, बहुत सारे आपको फ्री टूल्स मिल जाएंगे। आप जाके उनकी मोस्ट पॉपुलर पेजेस जाके चेक करो।
कि उनके मोस्ट पॉपुलर पेजेस कौन से कौन से हैं। आपको पता लग जाएगा उनके पाँच दस पॉपुलर पेजेस है, सबसे ज़्यादा ट्रैफिक इसके ऊपर आता है। आप उस टाइप का कंटेंट बना सकते हो क्योंकि उसकी सर्चेज है, ठीक है, और उस टाइप का शायद कंटेंट यूट्यूब पे ना बना रखा हो किसी ने, अगर बना रखा है तो फिर आप किसी लोगों ने पहले से ही ये चीज़ कर ली है। पर अगर आप रिसर्च करोगे तो आपको बहुत सारे ऐसे टॉपिक मिलेंगे जिसके ऊपर ब्लॉग्स बहुत ही अच्छे तरीके से लिखे हुए हैं, पर यूट्यूब के ऊपर एक बहुत बड़ा गैप है, वहां पे कंटेंट क्रिएट नहीं हो रखा। तो आप इस टाइप की भी स्ट्रेटजी अपना सकते हो। अगेन यहाँ पे मैं बोलूंगा कि आपको कोई ना कोई तड़का अपना जरूर डालना है, वही घिसी पिटी स्टोरी नहीं डालनी जो कि सबके सब डाल रहे हैं। थोड़ी सी अपनी रिसर्च भी करनी है, थोड़ा सा अपना दिमाग भी लगाना है। वही सेम पांच पॉइंट नहीं बताने जो कि मैंने बना रखे हैं, मेरी सबसे ज्यादा व्यूएबल वीडियो थी, आपने कहा मेरा कॉम्पिटिटर है, मैं इसकी जैसी वीडियो बनाऊंगा, वही सेम पॉइंट उसी लाइन से बोल दिए। कुछ तो अलग करना पड़ेगा, थोड़ी रिसर्च करनी पड़ेगी। हो सकता है आपकी प्रेजेंटेशन अलग हो, हो सकता है आपका बोलने का तरीका अलग हो, हो सकता है जो आप वही पांच टॉपिक बता रहे हो पर वो बहुत ही ज्यादा डिस्क्रिप्टिव तरीके से बता रहे हो, शायद आप उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करके दिखा रहे हो, देखो ये मैंने अपने ऊपर करके देखा, ये हो गया, ये हो गया। आप पांच की जगह पंद्रह टॉपिक्स यूज कर सकते हो, या आप इन पांच टॉपिक को छोड़ के आप कहोगे ये पांच तो सबने बताया है, मैं आपको और कुछ नया बताता हूं। तो ऐसा कुछ करोगे तभी आप इन टाइप के कंटेंट के ऊपर चल पाओगे, क्योंकि ये सारे type of content is replaceable content. आपको आज नहीं तो कल कोई भी रिप्लेस कर देगा। सारी बात है बेटर कंटेंट बनाने की। आज आपने बेटर बनाया है, कल आपसे बेटर कोई और बना देगा, उसके बाद कोई और बेटर बना देगा, उसके बाद कोई और बेटर बना देगा। तो ये बेटर बनाने की रेस कभी नहीं जाने वाली। इसके अंदर एक और तरीका होता है जो कि मैं कई बार यूज करता हूं, वो है अपनी ऑडियंस से पूछना। आप जाओ अपने कमेंट सेक्शन के अंदर, ये उन लोगों के लिए है जिनका पहले से चैनल चल रहा है और उनको टॉपिक समझ में नहीं आते। आप कमेंट सेक्शन के अंदर जाओ, अगर आप इंस्टाग्राम के ऊपर हो तो वहां पे कमेंट पे जा सकते हो, लिंक्डइन पे भी जा सकते हो, या फिर आपको कई लोग डीएम करते हैं, मैसेज करते हैं, कई लोग व्हाट्सएप भी करते हैं, कई लोग अपना व्हाट्सएप नंबर डाल के रखा होता है। तो आपको वहां पे जो जो टॉपिक्स आ रहे हैं उन सबकी लिस्ट बना के रखनी है। आजकल मैं अपनी टीम को इस चीज के ऊपर लगा के रखता हूं कि लिस्ट बनाते रहो, शायद मैं बनाऊं शायद ना बनाऊं। जरूरी नहीं है आपको हर एक टॉपिक के ऊपर कंटेंट बनाना है, आपको जो रेलेवेंट टॉपिक लगे आप उसके ऊपर कंटेंट बना सकते हो। कई बार ऐसे टॉपिक मेरे को ऑडियंस ही दे जाती है कि मैं कहता हूँ वाह यार ये टॉपिक अच्छा था, और मैं उस टॉपिक के ऊपर बनाता हूँ और मेरे को अच्छे व्यूज मिलते हैं। अब इसके अंदर एक और हैक बता रहा हूँ, अपने कॉम्पिटिटर की जाके भी कमेंट्स पढ़ सकते हो आप, वहां पे भी आप देख सकते हो कि किस किस टाइप का कंटेंट की डिमांड आ रही है। कई बार मैं करता हूं अपने कॉम्पिटिटर की कमेंट्स चेक करता हूं और देखता हूं कि लोग किस टाइप की वीडियोस मांग रहे हैं। कई बार मैं उस टाइप की वीडियोस भी बना लेता हूं। मैंने एक सीरीज सिर्फ लोगों की कमेंट देख के, मतलब अपने कॉम्पिटिटर के चैनल के अंदर कमेंट सेक्शन के अंदर देख के मैंने एक पूरी सीरीज बनाई थी business आइडियाज के ऊपर, और वो आज के टाइम पे अच्छी चली है और मेरा मन भी है कि फ्यूचर के अंदर मैं उसको भी बढ़ाऊंगा। और एक मैं बहुत बड़ा हैक दे रहा हूं आपको जो कि शायद ही कोई देगा आपको। गूगल पे सर्च मारो जिस भी निश के ऊपर काम करना चाहते हो, मान के चलते हैं आप digital marketing के ऊपर करना चाहते हो। मैं digital marketing इसलिए बोलता हूं क्योंकि मेरा digital marketing कंपनी एजेंसी है और वो घूम फिर के कहीं ना कहीं आ जाता है। आप किसी फैट लॉस के ऊपर करना चाहते हो, आप सर्च मारो फैट लॉस बुक्स, ठीक है, और अमेजॉन किंडल पे चले जाओ या फिर पीडीएफ देख लो, बहुत सारी साइट मिल जाएगी आपको, वहां पीडीएफ देखो और उसका इंडेक्स देखो।
इंडेक्स के अंदर आप जाके देखोगे और इंडेक्स के अंदर आपको इतने सारे टॉपिक्स की भरमार मिलेगी, आप उन सबके ऊपर कंटेंट बना सकते हो। आप यूडेमी में जाओ, जितने भी पेड कोर्सेज वाली साइट होती है उनके ऊपर जाओ और उनके सेक्शन के अंदर जाके चेक करो, उनके सारे टॉपिक लिखे होते हैं वीडियोस के कि किस किस टॉपिक के ऊपर उन्होंने अंदर अंदर वीडियोस डाली है। आप उन सब के ऊपर भी कंटेंट बना सकते हो। तो अब मेरे को ऐसा लगता है कि आपके पास Content ideas की कमी नहीं रहने वाली, आपको Content ideas बहुत ज़्यादा मिल गए हैं। पर जितने भी मैंने आपको अभी तक टाइप्स बताए हैं सारे के सारे रिप्लेसेबल कंटेंट है। याद रखना कि आज आपको बेस्ट बनाना है किसी को रिप्लेस करके, हो सकता है कल को आपको कोई रिप्लेस करके आपसे बेस्ट कंटेंट बना दे। और मैं एक और तरीका बताता हूं जिसको रिप्लेस कोई नहीं कर सकता, वो है आपका एक्सपीरियंस, आपकी नॉलेज और आपके एनालिसिस। मैंने अपने चैनल के ऊपर बहुत सारी एनालिसिस वाली वीडियोस बनाई है जिसको शायद ही कोई रिप्लेस कर पाएगा। मैं आपको पूरा पूरा बताता हूं। मैंने सबसे पहले business न्यूज शुरू करी। business न्यूज मैंने क्यों शुरू करी? क्योंकि मेरे को एक गैप दिखा Keyword Research के टाइम पे, यार इसकी बहुत ज्यादा सर्चेज आती है और इस टाइप का कोई कंटेंट नहीं बनाता। स्टार्टअप न्यूज बहुत सारे लोग बना रहे थे पर business न्यूज कोई नहीं बना रहा था, तो मैंने ये कीवर्ड चुना कि business न्यूज के ऊपर मैं बनाऊंगा। और जब मैंने कंटेंट बनाना शुरू किया तो मेरे को व्यूज आने शुरू हो गए क्योंकि उसकी सर्च वॉल्यूम थी। अब ये नहीं था कि लोग सर्च मार रहे थे मेरी वीडियो आ रही थी, पर यूट्यूब के एल्गोरिथम को पता था ये सारे लोग business न्यूज सर्च मारते हैं तो शायद उनको मेरी वीडियोस भी अच्छी लगे, तो मेरी business न्यूज के ऊपर मेरे पास व्यूज आने शुरू हो गए। अगर मैं ट्रेंडिंग टॉपिक्स की बात करके चलूं तो मैंने बहुत बार ट्रेंडिंग टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस बनाई है। अभी रिसेंटली मैंने हर्षद मेहता वाली वीडियो बनाई थी, वहां पे मैंने एक्सप्लेन किया कि भाई कि हर्षद मेहता का ये क्या चल रहा है वो क्या चल रहा है, क्योंकि वो उस टाइम का ट्रेंडिंग टॉपिक था और आप देखोगे उसके ऊपर व्यूज अच्छे आए हैं। कई मैं ऐसे कंटेंट बनाता हूं जो कि एकदम डिटेल्ड रिसर्च होती है, मैं Keyword Research नहीं करता उस चीज़ के ऊपर, और मुझे ऐसा लगता है कि वो रिप्लेसेबल कंटेंट है पर मैं उसको कोशिश करता हूं इररिप्लेसेबल बनाने की कि मैं उसको इतना इन डेप्थ बना देता हूं। जैसे कि मैं अपनी रिलायंस केस स्टडी की बात करके चलता हूं तो वहां पे मैं इस तरीके का काम करता हूं। आंसर द पब्लिक एक तरह का मैंने आंसर द पब्लिक मेरा दूसरा चैनल है आज sahil khanna करके, वहां पे मैंने आंसर द पब्लिक ही बना रखा है। आप लोग मुझे क्वेश्चन पूछते हो, जो आप क्वेश्चन पूछते हो मैं उसके ऊपर वीडियो बना देता हूं। तो आंसर द पब्लिक का एक छोटा वर्जन हो गया जहां पे रियल कमेंट्स के ऊपर मैं वीडियोस बना रहा हूं। कमेंट्स, हमने एक टेलीग्राम ग्रुप बना रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप बना रखा है, जितने क्वेश्चंस आते हैं उन सब के ऊपर हम वीडियो बना देते हैं। और अगर खुद के एक्सपीरियंस वाली बात करके चलो तो मैंने बहुत सारी वीडियोस खुद के एक्सपीरियंस वाली बनाई है और उन पे अच्छे खासे व्यूज आए हैं। एक मैंने वीडियो अपने खुद के एनालिसिस के ऊपर बनाई थी जहां पे मैंने स्टार्टअप बबल एक्सप्लेन किया था, जो मुझे लग रहा था कि भाई आज के टाइम पे स्टार्टअप की कुछ ज्यादा ही वैल्यूएशन हो रखी है, प्रॉफिटेबल नहीं है, फिर भी फंडिंग मिलती जा रही है, ऐसा क्यों हो रहा है। और वहां पे मैंने अपना एनालिसिस शेयर किया था। मैं कई बार अपनी एनालिसिस वाली वीडियोस बनाता हूं और लोगों को वो चीज बहुत ज्यादा पसंद आती है। और ये जो कंटेंट होता है ये इररिप्लेसेबल होता है। मैं अपनी न्यूज की बात करके चलता हूं, न्यूज कोई भी बना सकता है, ठीक है।
Content ही तो इंटरनेट से जो सर्च मार के खुद थोड़ा ना घूम रहा हूँ रोड के ऊपर, तो वो जो कंटेंट है उसके अंदर मैं अपना टच डालता हूँ, अपनी यूएसपी डालता हूँ, मेरा बोलने का तरीका, मेरा बात करने का तरीका, या फिर मेरे पॉइंट ऑफ व्यूज। मैं न्यूज़ के ऊपर अपने डिस्कशन भी करता हूँ कि मुझे क्या लगता है इस चीज़ के बारे में, ऑल्दो वो रिसर्च भी होती है और मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी बोलता हूँ, पर लोगों को उस चीज़ के ऊपर मज़ा आता है। तो ये जो अभी तक आपको बताया है ना मैंने सारा का सारा, ये सारा का सारा मैं अपने ऊपर अप्लाई कर रहा हूँ। और जो बुक्स कोर्सेज वाली बात कर रहा हूँ वो मैंने बहुत बार किया है, मैंने बहुत सारी सीरीज बनाई है जहाँ पे मैंने बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स के ये सब टॉपिक्स देखे हैं। ये सीरीज भी जो बना रहा हूँ मैंने बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स के सब टॉपिक्स देखे हैं कि उनके किस किस टॉपिक के ऊपर वीडियोस बना रखी है। मुझे वो सारी वीडियोस बनानी है और मुझे वो रिप्लेसेबल कंटेंट को इररिप्लेसेबल बनाना है, कि मतलब इतना बेस्ट बनाना है कि कोई और रिप्लेस ना कर पाए। अब टॉपिक के आइडियाज अगर अभी भी आपको नहीं मिल रहे हैं तो सॉरी, आपके लिए कोर्स नहीं है। टॉपिक्स रिसर्च करो, मैं आपको टाइम दे रहा हूं कल 12 बजे तक का। कल आपके पास में एटलीस्ट 50 टॉपिक्स होने चाहिए, ठीक है। 50 टॉपिक्स हर एक बंदे के पास बुक के अंदर होने चाहिए। उसके बाद आपको उसमें से बेस्ट 10 चुनने हैं और एक के ऊपर आपको कंटेंट क्रिएट करना है। मैं तो यही स्ट्रेटेजी करता था स्टार्टिंग के अंदर। आज के टाइम पे मेरे पास कंटेंट जो क्रीम कंटेंट होता है उसकी एक पूरी लिस्ट बनी पड़ी है, शॉर्ट लिस्ट हो हो के, और वो भी मेरे पास अच्छी खासी लिस्ट है, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं आती। प्लस मेरे पास ऑडियंस बिल्ड हो रखी है जिनको मेरा कंटेंट चाहिए, तो मैं अब मैच्योर कंटेंट क्रिएटर हो चुका हूं, तो मुझे उतनी ज़्यादा दिक्कतें नहीं आती। इस स्टेज पे आपको ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएगी। पर यहाँ पे अगर आप अभी स्टार्ट कर रहे हो या अभी आपका लेवल ज़्यादा नहीं है, आपके इंस्टाग्राम पे ज़्यादा फॉलोअर्स नहीं है, लिंक्डइन पे आपको ज़्यादा लोग फॉलो नहीं करते, यूट्यूब पे आपके ज़्यादा सब्सक्राइबर्स नहीं है, अगर ऐसा कुछ है तो आप ऐसा कंटेंट स्टार्टिंग के अंदर रिसर्च करके बनाओ, तभी आप अच्छे तरीके से ग्रो कर पाओगे। और इसी के साथ आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूं मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शब खैर, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं।